आज अपन किसी तार पर बढ़ाते हुए बल यानी कि लोड बढ़ाते जाएँगे और उसकी लंबाई में परिवर्तन जो फिगर में दिख रहा है। यहाँ पे एक ये माइक्रोमीटर दिख रहा है और एक तार खूंटी से या छत से लटका हुआ, उस पर अपन भार बढ़ाते जाएँगे, उसका अपन ग्राफ ड्रॉ करेंगे। उसके बाद उससे अपन निष्कर्ष निकाल के प्रतिबल और विकृति के बीच भी ग्राफ ड्रॉ करेंगे, जो कि फिगर एक और दो में दिखाए हुए हैं। तो ये वर्नियर है, माइक्रोमीटर आप जानते हैं, उससे अपन रीडिंग लेके जनरल एक समझाया गया है, जैसे जैसे भार बढ़ाएँगे तो इसके तार लंबाई में, तार की लंबाई में क्या होगी, वृद्धि होगी। तो अब अपन इसका सबसे पहले ये ग्राफ डिस्कस करते हैं कि तार की लंबाई में वृद्धि डेल्टा एल लिया और तार पर लगाया गया बल एफ, यानी कि जिसको भार बोल रहे हैं। तो इनिशियली प्रारंभ में अपन तार पर धीरे धीरे भार बढ़ाते हैं, तो आप देख रहे होंगे ओ से पी तक स्ट्रेट लाइन ग्राफ आ रहा है। भार बढ़ाएँगे तो तार की लंबाई में वृद्धि होगी। ये मैं आपको पढ़ा भी चुका, हुक का नियम है, भार समानुपाती होता है वृद्धि के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, load is directly proportional to extension, ये अपन पढ़ चुके हैं। अब इस ग्राफ में आपको दिख रहा होगा ओ से पी स्ट्रेट लाइन है, पी के बाद अपन ने थोड़ा सा बल बढ़ाया लेकिन वृद्धि थोड़ी अधिक होगी पहले की बजाय। पी से पी और ई के बीच ग्राफ की अपन बात कर रहे हैं, तो पी और ई के बीच ग्राफ की जो है उसके अंदर स्ट्रेट लाइन कर्व ना आके हल्का सा कर्व्ड है। इसके बाद अगर आप बल का मान बहुत धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं तो विकृति में आप देख रहे होंगे ज़्यादा वृद्धि हो रही है, ए ई के बीच की बात कर रहा हूँ मैं। उसके बाद ए से बी भी अपने लगभग बल का मान बहुत ही कम बढ़ाया है, लेकिन वृद्धि ज़्यादा हो रही है तार में। ये अपन ऐसे इस पॉइंट को बाद में डिस्कस करेंगे। अब तार अपने आप धीरे धीरे खिंचता जाएगा और फाइनली ये सी बिंदु पर टूट जाएगा। तो ओ पी ई को तो अपन बोलते हैं प्लास्टिक रीजन, इलास्टिक रीजन या प्रत्यास्थ क्षेत्र, सॉरी। और नीचे वाले को ई ए बी सी वाले को क्या बोलते हैं, प्लास्टिक। कि यहाँ पर अगर इस, इस रीजन की बात करेंगे आफ्टर ई, तो तार जो है उसका व्यवहार प्रत्यास्थ नहीं है। अब अपन जो मेन ग्राफ डिस्कस करना है अपन को प्रतिबल और विकृति, उसको देखते हैं। ये आपके सामने प्रतिबल और विकृति का ग्राफ है।
ओ पी यहाँ से प्रतिबल और विकृति दोनों समान रहती हैं, तो वो बढ़ाते हैं तो दोनों समानुपाती बढ़ती है। ई बिंदु तक थोड़ा सा प्रतिबल बढ़ाने पर विकृति ज़्यादा बढ़ती है। तो अपन इसके अंदर विकृति प्रतिबल ग्राफ, Stress Strain ग्राफ के अंदर यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है आपको, विकृति का जो मान है अपन वो बहुत कम के लिए कर रहे हैं, पॉइंट जीरो वन से भी कम विकृति होनी चाहिए, पॉइंट जीरो वन से भी कम विकृति होनी चाहिए। तो ओ पी जो ग्राफ है का भाग है वो एक सीधी रेखा दिख रहा है और यहाँ पर प्रतिबल विकृति के समानुपाती है। इसके अंदर अगर इस ग्राफ का ढाल स्लोप लिया जाए, थीटा ले लेंगे, टेंजेंट थीटा को, को अपन टेंजेंट थीटा स्लोप होता है, तो वो हमें क्या देगा, यंग प्रत्यास्था गुणांक तार का प्राप्त हो जाएगा। ये अपने प्रैक्टिकल भी है इस तरह का। अब अपन को इसके बाद पीई भाग की बात करते हैं। विकृति में थोड़ी और वृद्धि होने पर थोड़ा सा पीई हल्का सा स्ट्रेट लाइन की जगह कर्व हो जाता है, तो ई बिंदु को तक अपन बोलते हैं प्रत्यास्था की सीमा है। अगर ई बिंदु से प्रतिबल का मान हटा लिया जाए तो तार पुनः अपनी ओ अवस्था पर, यानी ओ का मतलब मूल या प्रारंभिक अवस्था, ओरिजिनल स्टेट पर आ जाएगा। इसको अपन एक लाइन में ये भी बोल सकते हैं कि ई पी ओ के थ्रू, यानी it retrace its own path, ये अपने पूर्व अवस्था को प्राप्त कर लेता है। ई को अपन क्या बोलते हैं, इलास्टिक बिंदु, इलास्टिक लिमिट, और प्रभाव बिंदु भी बोलते हैं, यील्ड पॉइंट। ये पी के बाद है, आपको जैसा ग्राफ में दिख रहा है। इसके बाद तार को अगर अपन और खींचे तो ई ए के बाद आप देख रहे होगे विकृति तेजी से बढ़ रही है ई और ए के बीच में, प्रतिबल कम बढ़ा है लेकिन विकृति ज़्यादा बढ़ रही है। धीरे धीरे अगर अपन ए बिंदु पर प्रतिबल हटा लें, यानी विकृतकारी बल को हटा लें, तो वो पुनः ओ पर ना आकर कौन से बिंदु पर आया, ओ डैश पर। तो ओ ओ डैश भाग को, विकृति को अपन बोलते हैं स्थायी विकृति। ये कुछ बची रह गई और ये रिट्रेस भी नहीं हुआ, ये वो पुनः अनुरेखित भी नहीं हुआ। तो ये जो अपना बिंदु है, यहाँ पर अपन ने ओ डैश पर प्रतिबल शून्य कर दिया। क्या कर दिया, stress becomes zero but strain is not zero and O O dash that is residual या परमानेंट स्ट्रेस बोलते हैं। ये अपन पहले डिफाइन कर लिए थे, ये ग्राफ में भी आपको शो हो रहा है। इसके बाद तार पर लगे बल को धीरे धीरे बढ़ाने पर तार में वृद्धि ए और बी के बीच में बहुत तेज़ी से हो जाती है।
और बी बिंदु पर प्रतिबल के अधिकतम मान को अपन भंजन प्रतिबल बोलते हैं। इसके बाद तार एक श्यायन तरल यानी विस्कस लिक्विड की तरह होता है, लगभग बहने लग जाता है। इसका मतलब ये है, बहने का आप कहीं दूसरा अर्थ लगाएँ कि अब बिना भार बढ़ाए तार की लंबाई बढ़ती चली जाती है, यानी कि आपने और वेट नहीं लगाया, तार फिर भी लंबा बढ़ता हुआ चला जाएगा। और मेन बात उसमें ध्यान रखनी है उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल अब अलग-अलग जगह यानी कि वो पतला पड़ जाएगा और फाइनली सी बिंदु पर टूट जाएगा। इसको अपन बोलते हैं now the wire is in flow condition, और सी बिंदु को अपन बोलते हैं भंजन बिंदु। क्या बोलते हैं? भंजन बिंदु, फ्रैक्चर्ड पॉइंट, ब्रेकिंग पॉइंट, एक ही बात है। और ई ए बी सी इस पूरे को रेंज को बोलते हैं अपन प्लास्टिक रेंज रीजन या प्लास्टिक रेंज। तो इस तरह अपन ने इसको ग्राफ को समझा, प्रतिबल और विकृति। अगर आपको इसमें मैं एक बार क्विक रिवीजन के लिए बात करूँ तो बहुत छोटे-छोटे पॉइंट है। कौन सा है? ओ और पी के बीच में हुक्स लॉ लग रहा है। ई बिंदु तक इलास्टिक लिमिट है, ई बिंदु तक भी पा यानी कि जो तार है वो वापस पुनः अपनी अवस्था में आ जाएगा, लेकिन ए बिंदु पर पहुँचने के बाद, यील्ड पॉइंट के बाद तार अपनी पूर्व अवस्था या पुनः अवस्था में नहीं आएगा। ओ ओ डैश इसमें अपने पास विकृति रह गई और फाइनली अपन ने सी बिंदु इसमें डिफाइन किया। तो सी बिंदु अपना क्या था कि यहाँ पर तार टूट जाता है। बी पर अधिकतम प्रतिबल था तो बी बिंदु के सापेक्ष प्रतिबल को भंजन प्रतिबल कहते हैं। इसे, इस वैल्यू को अपन ये भी बोलते हैं तनन सामर्थ्य। इंग्लिश में लिखेंगे तो क्या बोलेंगे? टेंसाइल स्ट्रेस। टेंसाइल स्ट्रेस वह अधिकतम प्रतिबल जो तार टूटने से पहले सहन कर सकता है, बियर कर सकता है, और ये अलग-अलग पदार्थ का अलग-अलग होगा। और भंजन प्रतिबल को अगर आप किससे गुणा कर दोगे अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से, तो क्या आ जाएगा? भंजक बल। तो इस तरह अपन ये पढ़ लिए। इसके बाद अपन को पढ़ना है तन्य पदार्थ, डक्टाइल सब्सटेंस की परिभाषा, जो थोड़ी इम्पोर्टेंट भी है, कि वे पदार्थ जिनके लिए ई से ए के बीच की यानी प्लास्टिक रीजन बड़ा हो, इलास्टिक री इलास्टिक इलास्टिक लिमिट और भंजन बिंदु ब्रेकिंग पॉइंट, फ्रैक्चर्ड पॉइंट के बीच की दूरी ज़्यादा हो, अर्थात उनकी प्रत्या उनके लिए प्लास्टिक रीजन बड़ा होगा और वो प्रत्यास्था सीमा को पार करने के बाद तुरंत नहीं टूट रहे क्योंकि दूर है बिंदु, यानी कि उनकी लंबाई बहुत खींची जा सकती। तो इस तरह अपन आपको पता है सोना, प्लेटिनम, चांदी, जिनके कि अपन तार खींच सकते हैं, पतले पतले तार, लोहा, इनके अपन तार खींच सकते हैं। क्यों खींच सकते हैं? क्योंकि इसके अंदर प्रत्यास्था सीमा और भंजन बिंदु दूर होते हैं, या इसको सीधा आप ये भी लिख सकते हो प्लास्टिक रीजन है इनका, वो बड़ा होता है। इस प्रकार तार किसके खींचे जाएँगे? जिनकी, जिनमें तन्यता का गुण होगा। ये अपन एक कॉन्सेप्शनल प्रॉब्लम पहले किए थे। और भंगुर पदार्थ, इंग्लिश में बोलते हैं ब्रिटल सब्सटेंस, वे होंगे कौन से होंगे? जिनके तार नहीं खींचे जाए, अर्थात प्रत्यास्थ ई और सी बिंदु पास पास ही हो, यानी कि उनकी प्लास्टिक रीजन क्षेत्र छोटा हो, तो उनके तार नहीं खींचे जाएँगे। उसका उदाहरण क्या लेंगे आप? कांच, मैंने समझाया था उसका क्वेश्चन आपको, और उच्च कार्बन स्टील। इस प्रकार ये अपन ने ग्राफ डिस्कस किया है। और अब आप इसके बाद अपन कल प्रत्यास्था के गुणांक पे बात करेंगे। धन्यवाद, थैंक यू.